नमस्कार, आज के इस 5 मिनट वीडियो में हम गवार गम का आउटलुक देखेंगे। देखिए, मैं जानता हूं कि पिछले अगर 2-3 महीनों में बात करेंगे या हमने अक्टूबर में कहा था कि नवंबर मंथ से एक जबरदस्त तेजी बनेगी और हमने गवार गम में एक बड़ी तेजी भी आते हुए देखी, लेकिन पिछले एक महीने में हम देख रहे हैं मार्केट काफी कंसोलिडेट कर रहा है। इनफैक्ट फरवरी मंथ स्टार्ट हुआ था तो 13,100 का लेवल भी दिखा दिया था और उम्मीद थी कि इसके बियॉन्ड भी मार्केट जाता हुआ दिखाई देगा। बट हुआ क्या, अचानक से हमने देखा एक भारी गिरावट आई प्राइजेस के अंदर और लगभग 13 तारीख को 2 दिन पहले 11,757 के आसपास का लो लगाता हुआ दिखाई दिया। ऐसी धारणा बन चुकी थी कि अब ये तेजी खत्म हो चुकी है और मार्केट में एक बड़ी गिरावट आ जाएगी। ऐसे समय एक हार्मोनिक पैटर्न बनना, हार्मोनिक पैटर्न एक वेव थियरी के ऊपर है जहां पे हम देखते हैं मार्केट पहले ऊपर जाता है, फिर एक छोटा करेक्शन लेता है, फिर नया हाई बनाने की कोशिश करता है, बट वो फेल होकर एक नए लो की तरफ चल जाता है, लेकिन पॉइंट नंबर एक्स के नीचे नहीं जाता। तो टेक्निकल सम अप है। तो यहाँ पे हमने देखा प्राइजेस में हार्मोनिक पैटर्न बना और ये एक बाइंग कंफर्मेशन हो जाता है, पिन पॉइंट रिवर्सल होता हुआ दिखता है। तो एग्जैक्टली हमने पिन पॉइंट रिवर्सल होते हुए देखा प्राइजेस में 11,750, बट हमने थोड़ा वेट किया कि 11,850 के ऊपर अगर प्राइजेस निकल जाती है, अगली कैंडल ग्रीन हो जाती है, तो ये एक बाइंग के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। तो 11,900 पे हमने बाइंग की इनिशिएट किया है और प्राइजेस ने स्लोली एंड स्टेडीली कंसोलिडेट होकर, मतलब जो गिरावट थी उसको कंसोलिडेट करने के बाद एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे दिया है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे इचिमोकू क्लाउड ग्रीन में हो चुका है। इचिमोकू क्लाउड ग्रीन में होना मतलब तेजी का संकेत है। साथ में प्राइजेस 200 मूविंग एवरेज के बिल्कुल टच कर गया है आज। अगर अगले दो सेशन में थर्सडे और फ्राइडे प्राइसेस अगर 200 मूविंग एवरेज के ऊपर होल्ड हो जाता है which is around 12,650, तो डेफिनेटली प्राइसेस 12,800 का लेवल तोड़ते हुए 13,100 की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा, जो इससे पहले हमने फरवरी 6 तारीख को देखा था। वहीं कुछ फंडामेंटल पॉइंट की बात करें कि ऐसी तेजी क्यों आएगी, तो उसमें 3-4 बड़े फंडामेंटल है। पिछले शुक्रवार को लगभग 100 रिक्स में हमने बढ़ोतरी आते हुए देखी, रिक्स काउंट कंटिन्यू बढ़ रहे हैं। वहीं यूएस ने कहा है कि हम स्ट्रेटेजिक रिजर्व ओपन अप करेंगे ताकि कच्चे तेल का भाव नीचे आए, और जिसकी वजह से आप देख सकते हैं पिछले 2 सेशन के अंदर कच्चे तेल में भारी गिरावट आ चुकी है। तो आप मान के चलिए यूएस को अपना अगर प्रोडक्शन बढ़ाना है तो सेल का प्रोडक्शन बढ़ेगा, और यूएस सेल प्रोडक्शन अगर बढ़ता है तो गवार गम को सपोर्ट मिलेगा। साथ में हमने देखा एक्सपोर्ट में भी डिमांड कंटिन्यू हरकत में है। नो डाउट प्राइजेस में जब गिरावट आई थी तो ऐसा कोई फंडामेंटल में कोई बड़ा चेंजेस नहीं आया कि अराइवल में बहुत जबरदस्त अराइवल आ गई या बहुत बड़ी बिकवाली आ गई। हाजिर में इतना बड़ा कोई चेंजेस नहीं था। इनफैक्ट काफी ट्रेडर से मेरी बात हुई तो बोले हाजिर में तो बाइंग एक्टिविटी बढ़ी है गिरावट में, और जिसके नतीजन आज हम प्राइजेस को 12,700 का हाई भी लगते हुए देखा है। तो टेक्निकल स्ट्रक्चर पे हार्मोनिक और वॉल्यूम्स भी अच्छे पिकअप कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि अगर 12,650 का लेवल ये वीक पे क्लोज हो जाता है Then definitely एक बड़ी तेजी का आगाज हो जाएगा जो 13,100 से लेकर 13,500 का भी लेवल दिखा दे। जब तक प्राइजेस हार्मोनिक पैटर्न के ऊपर बना हुआ है 11,750 के ऊपर, ट्रेंड बिल्कुल बुलिश है, आराम से लेके चलिए। हाँ, ये वीक की क्लोजिंग जो है वो आगे की रणनीति जरूर इंपैक्ट करते हुए दिखाई देगी। साथ में आईएमडी ने भी एल नीनो के इंपैक्ट कुछ बताए हैं, तो कहीं ना कहीं अगर मानसून में भी जो हरकतें हो रही है, अगर मानसून में कमजोर पड़ता है तो उसका भी असर गवार पे पड़ता हुआ दिखाई देगा। तो इन ऑल धीरे धीरे फंडामेंटल पॉजिटिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, टेक्निकल भी पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। लेवल ब्रेकिंग इस हफ्ते में होते हुए देख सकते हैं हम लोग, तो खास करके 12,700 का लेवल मान के चलिए, इंपॉर्टेंट लेवल है। 12,700 के ऊपर हम 13,100 से 13,500 का लेवल, और जबकि इनिशियल सपोर्ट जो आ रहा है अभी वो आ रहा है 11,980, बट इसको सम अप करते हैं तो 11,750 का एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट बना के मार्केट होल्ड करता हुआ दिखाई देगा। तो ओवरऑल गवार गम में बने रहिए, थोड़ा भी डिप मिलता है फिर से बाइंग एक्टिविटी करके चलिए। गवार सीड और गवार गम दोनों में ही तेजी का रूप कंटिन्यू रह सकता है। धन्यवाद।